तो welcome guys यार आज का इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Sensitivity Setting के ऊपर। अगर आप इस Sensitivity Setting को यूज करते हो तो आपका हेडशॉट पानी की तरह लगने लगेगा। देखो आज ये जो Sensitivity Setting है, इस सेटिंग को मेरे कुछ दोस्तों ने भी यूज किया है, पर्सनली मैंने भी यूज किया। और हाँ, ये काफी बड़े बड़े यूट्यूबर लोग भी इस Sensitivity Setting को यूज करते हैं। अगर आप इस Sensitivity Setting को यूज करते हो, इवन एक बार ट्राई तो करके देख लो, अगर आपको अच्छा लगेगा तभी आप इस Sensitivity Setting को रखना। ये तो हंड्रेड परसेंट फिक्स्ड है कि आपको इस Sensitivity Setting से प्यार हो जाएगा, क्योंकि भाई इस Sensitivity Setting को रखने के बाद आपका 100% नहीं 200% Auto Headshot लगने लगेंगे। आपको एनिमी दिखा, जरा से ड्रैग किया, आपका हेडशॉट। चाहे आप कोई भी गन यूज करो, चाहे ऑन टेप वाला गन यूज करो, चाहे तो आप कोई भी शॉर्ट गन यूज करो, चाहे तो आप क्यों ना यूएमपी ही यूज करो। ये जो Sensitivity Setting है ये लो एंड डिवाइस के लिए भी है और हाई एंड डिवाइस के लिए भी है, इसलिए इस Sensitivity Setting को आपको जरूर से देखना चाहिए। देखो गाइस, मैं जो बता रहा हूँ ये मेरा बताना फर्ज है, बाकी आप विश्वास करो ना करो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर से करना, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर से करना। तो गाइस मैं आ गया हूँ Sensitivity Setting में। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ फ्री लुक। फ्री लुक को ऐसे मैं ज्यादा कुछ यूज नहीं करता हूँ, तो इसलिए मैं रखता हूँ इसको 50 पर। बाकी आप अपने यूज के अनुसार इसको रख लेना। अब नेक्स्ट सेटिंग है स्नाइपर स्कोप। अगर आप स्नाइपर यूज करते हो तो इस सेटिंग को आपको अच्छा से देखना चाहिए। देखो गाइस, अगर आप हाई एंड डिवाइस यूज करते हो तो आप इस सेटिंग को यूज करना 25 पर, और वहीं पर अगर आप लो एंड डिवाइस यूज करते हो तो आप इस सेटिंग को कर देना 30 पर। ठीक है गाइस, 30 पर यूज करना। इतना पर सेट करने के बाद अगर आप स्नाइपर यूज करोगे तो आपका पानी की तरह चलने लगेगा। अब नेक्स्ट सेटिंग है फोर एक्स स्कोप। इस सेटिंग को अच्छा से ध्यान से देखना, क्योंकि थोड़ा सा भी ड्रैग करोगे आपका हेडशॉट ही चिपकेगा। तो गाइस इस सेटिंग को आप सेट करना 60 पर, चाहे आपका हाई एंड डिवाइस हो लो एंड डिवाइस हो कोई मायने नहीं रखता। सेम वैसे ही टू एक्स स्कोप को भी रखना है, मतलब टू एक्स स्कोप और फोर एक्स स्कोप को सेम ही रखना है आपको, इसको भी आप 60 पर सेट कर देना। अब नेक्स्ट सेटिंग है मोस्ट इंपोर्टेंट रेड डॉट और जनरल Sensitivity Setting. मैं इंपोर्टेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यही दोनों सेटिंग की वजह से आपका हेडशॉट आसानी से लगता है, इसलिए इन दोनों सेटिंग को जरा सा भी मिस मत करना, जरा सा भी स्किप करके मत देखना। इस सेटिंग को अच्छा से समझ लो। अगर आप अच्छा से समझ गए तो आप आसानी से जो है हल्का सा भी ड्रैग करोगे तो उसका हेडशॉट ही चिपकेगा। पहले तो हम लोग बात करते हैं रेड डॉट का। तो रेड डॉट को आपका अगर हाई एंड डिवाइस है तो आप इस सेटिंग को सेट करना 81 पर, और वहीं पर आपके पास अगर लो एंड डिवाइस है तो आप इस सेटिंग को सेट करना 64 पर। याद रखना इस सेटिंग को आप 64 पर ही सेट करना, इससे कम या ज्यादा मत करना। अब नेक्स्ट सेटिंग है most important general sensitivity setting. अगर आपका यहाँ पर हाई एंड डिवाइस है तो आप इस सेटिंग को सेट करना सीधा सीधी 97 पर, और लो एंड डिवाइस है तो भी आप इस सेटिंग को 97 पर ही सेट करना। देखो जनरल Sensitivity Setting को 97 पर ही, चाहे हाई एंड डिवाइस हो लो एंड डिवाइस हो कोई मायने नहीं रखता, आप इतना पर ही सेट कर देना। तो ओके गाइज, I hope कि आपको सारा कुछ समझ में आ गया है। मैं मिलता हूँ ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।